पानी फाउंडेशन ने महराश्टर के तीन जिलों के एक-एक तालुके में सत्यमेव जयते वाटर कप स्पर्धा की शुरुवात की इस पर्धा में इन तीन जिलों के आधे से ज्यादा गाउं भाग ले रहे हैं स्पर्धा में भाग लेने की शर्ट के अनुसार हर गाउं को अपने यहां से पांच लोगों को चार दिन की ट्रेनिंग के लिए भेजना था हमारी सोच इस ट्रेनिंग को बहुत खास बनाने की थी इसके लिए प्रशिक्षन की आधुनिक तकनीकों का इस्तमाल करते हुए एक ट्रेनिंग मैनियल बनाया गया इसमें पानी की समस्या से पार पाने के तकनीकी और सामाजिक, टेक्निकल एंड सोशल दोनों पहलूँओं को शामिल किया गया ये एक अलग प्रकार की ट्रेनिंग थी, जिसके लिए पहले से तयार टीचर्स मिलना नमुम्किन था वाटर और स्पर्श नाम की दो संस्थाओं से 20 ट्रेनर्स की एक टीम को चुना गया और एक वर्क्शॉप के जरीए उन्हें इस ट्रेनिंग को देने के लिए तयार किया गया फिर तीन गाओं में प्रशिक्षन केंद्र खोले गए पहला प्रशिक्षन केंद्र पानी के मामले में तीर स्थान माने जाने वाले गाओं धिवरे बाजार में खोला गया यहां के क्रांतिकारी सरपंच श्री पोपटराव पावार ने बड़ी खुशी के साथ न सिर्फ मार्कदर्शन किया बल्कि अपने विशाल ट्रेनिंग सेंटर्स की सारी सुविधाओं के दर्वाजे दूसरे गाउं से आने वाले लोगों के लिए खोल दिये नलवडेवाडी और हिवरे नाम के गाउं में भी एक-एक सेंटर खोला गया कहीं भी आसपास ना होटेल्स थे ना केटरिंग की सुविधा ना कॉन्फरेंस हॉल्स इन सभी व्यावारिक दिक्कतों के बावजूद इन गाउं में ट्रेनिंग सेंटर्स खोलने का निर्णे हुआ क्यूंकि जल संधारन के मामले में ये आदर्श गाउं हैं और सुखे के बावजूद हरे भरे और जलमय हैं आने वाले प्रशिक्षनार्थियों को ये दिखाना बहुत जरूरी था कि जल संधारन के काम के कैसे बहतरीन नतीजे आ सकते हुए इन गाउं ने सहर्श अपने दिलों और घरों के दर्वाजे इस सामुहिक काम के लिए खोल दिए के लगाउं के स्कूल में रशोई खोली गई तो कहीं सामुदाई केंद्र ट्रेइनिंग होल बना तो कहीं प्याज का गोदाम प्रशिक्षन के काम के लिए खाली किया गया गूसरी तरफ हमारे Electronic Communication Center ने युद्धिस्तर पर प्रशिक्षन के लिए फिल्में बनाई इनमें कई फिल्में तकनीकी थी, कई डू इट यॉरसेल्फ और कई प्रेडणा दाई Watershed को दिखाता और समझाता हुआ एक मॉडल भी बनाया गया इस ट्रेणिंग के एक खास बात यह थी, कि इसमें चार दिन में एक भी लेक्चर नहीं था सभी सेशन्स लोगों की भागिदारी के साथ थे Watershed Development की संकल्पना, उसका कॉंसेट खेलों द्वारा सिखाया गया Watershed Development के काम में लगने वाले इंस्ट्रुमेंट्स को इस्तमाल करने की जानकारी आसान तरीकों से दी गई Watershed के मॉडल के जरीए पानी को बचाने की तकनीके समझाई गई फिल्में दिखाई गई फील्ट्रिप्स हुए श्रमदान का महत्त्व समझा और समझाया गया याद ठीकाने के ट्रिनीम मधे में पाई जा निवर वर्गा मदे क्लासरूम मदे बसून फुस्चकी द्यान दयाई चनाई तो गोश्टियों रुपाने फ्रेम सोहार्द अपनापन और भाईचारी की भावना के साथ 150 से अधिक गाउं से आए 700 से ज्यादा प्रतिनिध्यों की ट्रेनिंग हुई है इस ट्रेनिंग से तयार हुए लोग आज अपने अपने गाउं में लौट कर सत्यमेव जयते वाटर कप जीतने के लिए पूरे उत्साह के साथ पानी के काम में जुट चुके हैं कर दो हुए लि Baptistमा लोग możliिells, हिर्व चुके बजय रिल्माव के लिए अपना। कर दो यूख जाद Arch G Nathan